नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पर आने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे इस चैनल पर हिस्ट्री एंड बायोग्राफी और बहुत अच्छी अच्छी कहानी भी आती रहेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम एक छोटी सी hindi kahani पढ़ रहे हैं। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो शुरू करो। कहानी का नाम है हमारे जीवन के संघर्ष। एक बार एक बेटी ने अपने पिता से शिकायत की कि उसका जीवन दयनीय है और उसे नहीं पता कि वो इसे कैसे बनाने जा रही है। वो हर समय लड़ते लड़ते थक चुकी थी। ऐसा लग रहा था जैसे एक समस्या हल हो गई, दूसरी जल्द ही आ गई। उसका पिता, एक पेशेवर रसोईया, उसे रसोई घर में ले आया। उसने तीन घड़ों को पानी से भर दिया और प्रत्येक को तेज आग पर रख दिया। एक बार जब तीन बर्तन उबलने लगे तो उसने एक बर्तन में आलू, दूसरे बर्तन में अंडे और तीसरे बर्तन में कॉफ़ी बीन्स को पीस लिया। फिर उसने अपनी बेटी से एक शब्द कहे बिना उन्हें बैठने और उबालने दिया। बेटी कराह रही थी और बेसब्री से इंतजार कर रही थी। सोच रही थी कि वो क्या कर रहा है। बीस मिनट के बाद उसने बन बंद कर दिए। उसने आलू को बर्तन से निकालकर एक प्याले में रख दिया। उसने अंडों को बाहर निकाला और एक कटोरे में रख दिया। फिर उसने कॉफ़ी को बाहर निकाला और एक कप में रख दिया। उसकी ओर मुड़कर उसने पूछा, बेटी, क्या देखती हो? आलू, अंडे और कॉफ़ी, उसने झट से जवाब दिया। करीब देखो, उसने कहा, और आलू को छुओ। उसने किया और नोट किया कि वे नर्म थे। फिर उसने उसे एक अंडा लेने और उसे तोड़ने के लिए कहा। खोल को हटाने के बाद उसने कठोर उबले अंडे को देखा। अंत में उसने उसे कॉफ़ी पीने के लिए कहा। इसकी समृद्ध सुगंध ने उसके चेहरे पर मुस्कान ला दी। पिताजी, इसका क्या मतलब है? उसने पूछा। फिर उन्होंने समझाया कि आलू, अंडे और कॉफ़ी बीन्स प्रत्येक को एक ही प्रतिकूलता का सामना करना पड़ा, उबलते पानी। हालांकि सभी ने अलग अलग प्रतिक्रिया दी। आलू मजबूत, कठोर और अथक रूप से चला गया, लेकिन उबलते पानी में यह नर्म और कमजोर हो गया। अंडा नाजुक था, पतला बाहरी आवरण इसके तरल आंतरिक भाग की रक्षा करता था जब तक कि इसे उबलते पानी में नहीं डाला जाता। फिर अंडे का भीतरी भाग सख्त हो गया। हालांकि ग्राउंड कॉफ़ी बीन्स अद्वितीय थे। उबलते पानी के संपर्क में आने के बाद उन्होंने पानी बदल दिया और कुछ नया बनाया।
तुम कौन से हो? उसने अपनी बेटी से पूछा। जब विपत्ति आपके दरवाजे पर दस्तक देती है तो आप कैसे प्रतिक्रिया देते हैं? क्या आप आलू, अंडा या कॉफ़ी बीन हैं? कहानी का नैतिक है। जीवन में चीजें हमारे आसपास होती हैं, चीजें हमारे साथ होती हैं, लेकिन केवल एक चीज जो वास्तव में मायने रखती है वो यह है कि आप इस पर प्रतिक्रिया कैसे करते हैं और आप इससे क्या बनाते हैं। जीवन उन सभी संघर्षों को झुकाव अपनाने और परिवर्तित करने के बारे में है जो हम कुछ सकारात्मक में अनुभव करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मुझे आशा है कि आप सभी को कहानी अच्छी लगी होगी। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।